नमस्ता, ताजा कोप्रों को देखने के लिए बने रहे हैं अपाणा के साथ सिरोही जिले में पहली बार मिजी लैबोलेटरी पर कारवाही कर किया गया सीज सिरोही पिछले कुछ समय से कामबेशवर लैबोलेटरी सीवगंज की शिकायक प्राप्त हो रही थी जिसमें किसी जांचों का शुल्क जादा वसूला जा रहा था कुछ मरीजों की बिना जांच करे रिपोर्ट बनाई जा रही थी जांच पर हस्ताक्षर किये बिना मरीजों को जांच रिपोर्ट दी जा रही थी इस शिकायक पर मुख्य चिकिस्सा एवं स्वास्ते अधिकारी डॉक्टर राजेश कुमार ने संग्यान लेते हुए काम बेश्वर लैबोलेटरी शिवगंज पर स्वागीरत चोधरी शिवगंज ब्लॉक्ट मुख्य चिकिस्सा अधिकारी डॉक्टर कोशल ओहरी के साथ दबिश्दी इस समय वहाँ पर मौजूद रमेश कुमार नामक्र्यक्ति मिला जो अपने को लैबोलेटरी संचालक बता रहा था लेकिन पुछताच करने पर रमेश कुमार ने बताया कि उसके पास लैबोलेटरी पशिक्षन के लिए संबंद में कोई प्रमान पत्र नहीं है लैबोलेटरी में रखी मशीन का कोई खरीद कर बिल नहीं है साथ ही कोई कैलिब्रेशन नहीं हुआ है रमेश कुमार को बायोमेडिकल वेस्ट के बारे में कोई जानकारी भी नहीं थी लैबोलेटरी की दुकान की जगा की बहुत कम थी इसके पास किसी भी प्रकार बिल बुख भी नहीं है और बिना हस्ताक्षर किये मरीजों को जांच रिपोर्ट दी जा रही थी लैबोरेटरी में रियर जेंट रखने के लिए रैफ्यूजरेटर भी नहीं था उसकी दुकान में काम में लिये हुए डिस्पॉजर, सिरीज एवं काम में लिये हुए किट बरामत किये तुरंत प्रभाव से FIR हेतू डॉक्टर मानक चंद जैन चिकेसा अधिकारी सामुदाइक स्वास्ते केंदर शिवगंज को CMHO डॉक्टर राजीश कमार ने आधिशित किया